10 लक्षन धर्मन नी आराध्नानो आजे चलो दिवस मेथुन्ती रैत उत्तम ब्रह्मचर्यनी आराध्नानो दिवस आराध्नानी मर्यादासों होई काड अपेक्स आये साधना कहो उपासना कहो आराध्नानो कैटला क्या सुधी होई काड नी मर्यादासों होई जे हीतकारी कारिय सरू केरूचे इमा काड नी मर्यादासों करवी जीवने सूख कहो हीत कहो कल्यान कहो कैटला समय माट जुवेशे एननी कोई माप नथी रैको काणनू पन माप अने केटलू एम पन नहीं तो पची जे धर्मन नी आरादना जे कल्यान रूप भितरूप चे इमा मरियादा सो काम करिये छे घणाना जीवन मात ये प्रकार बनतो हो से पैसा ने सुखनू साधन माईनू छे तो पैसा कमाव क्या क्या सुधी पोँचे शे अजायनो देश हो अजायनो भासा आते बदू अजायन मडे के न मडे एनी सुखे अनिशित्ता गेरंटी कोई ज न थी अने छत्ता अपने सुथ है से ना माट ये शुधी ना निक दाइश अब होँए के जे वेदर सुथ थाई ना थाई चत्ता से ना आधारेग शायाए से एक रुची अभीप्राइट हैगि हो ये क्या सुधी ले जायाए शे उन्शित्ता माँ पन्शित्ता पणो माने ने ले जायाए से तो ज्याद धर्मनी आराधना मा तो निश्चित आशे इमा आत्मानु कल्याण हीत थया वगर रेतू न थिया न चता एनौके विश्वास न थियावतौ मने स्वासलिवानु बंथ से स्विकार्य से धर्मनी आराधना करवी शे क्या सुधी जिवन ना? अन्त सुधी आराधना करवी से, नहीं अटली ही नत करवी से, जीवन अंसुधी नहीं, मारी जां सुधी पुनता ना था त्यां सुधी यह न समझे आपरता खबने कांड अटली मर्यादा सिकते गया थे, रुची मा कोई थी विशारता ना थी अनुकूर सामगरी ने एटली त्रश्णा अचे, क्या आ भौमा ने आवता भौम में बदु विचारी लईये शे शेनी त्रश्णा ने वस, तो आराधना माटे आज भौव सुखा में आपरे याद राखिये शे अरे एवी आराधना उपाड़ू, एवी आराधना ना संस्कार नाखू, कि आ भौवना छेल्ला समय सुधिन ने, आवता भौमा पन मारी आराधना नो अनुसंधा नती जे कम से कम एक भौवना मा तो ओच अपना राखिये, तो ये आज अन्तिम जे दिवस एमा, सीलना, ब्रह्मचर्यना, केटला भेद, अधार अजार, कुंद कुंद आचार देवना भाव पावड छे, अश्पावड मा, एमा एमने 84 लाख लिखाए, कोही नेमता है, ओ एटला ब एमने 84 लाख लिखाए, के विड़ते रहाद रता है, छे एमा जो कोई ने घरजें जोवोई तो, एमा कांड के मा बूव विस्तार चे लिवांच्व तो ना थी, पर एमा एक्सो ने वीस नंबर नी गाथा है, बाव पावड, अश्पावड चे ना, एमा विस्तान अत करव पानु जो तो है, तो बाव पावड गाथा एक्सो वीस, एनु खाली अर्थमाची जाईए, स्वील ना अधार अजार भेदो शे, अ मुख्य, पचे ना उत्तर गुण, उत्तर गुण उत्तर गुण उत्तर गुण अटले ना सब डिविजन, जे मुख्य होईए, पाँच पावड पाँच चे ना डिविजन करिये तो पाचे घणा थत्ता जे जाईए, एन मुख्य के ला अधार हजार, अन्य उत्तर करिये भेद पेटा सब डिविजन करिये तो उत्तर गुण के ला चोर्यासी लाक चे, हवे कुंदकुन आचार देखे चे, हे मुने, घणा जुठा प्रलाप, तो जुठी वाद आगळ विकरवानी वाद शुचे, आसिलो नी अन्य उत्तर गुणो नी बधानी तो भावना कर, सब्दो सु दिदू चे, सब्दो चोरासी लाक्षु दितो ने पहुची सक, पन भावना कर जे, जम सरीर्थी बेदनान करवा माटे, आँ भेदनान करवा, सरीर्थी बेदनान करवा, सु करू पड़े, तो सरीर्थी बेदनान करवा, सु करू पड़े, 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 सु करू पड़े, जे ना थी छुटू छे एना विस्तार मा ने जतो जे नू ग्रहन छे एमा जजे सुछे सरीर थी बेदनान करामार सरजनी डिटेल मा जवन न तिकान के ये बदाती सु करूँ छे लक्स चोडू छे तो विस्तार थी एक केवामा आवें अईया सील ना चोर्यासी लाकी देना विस्तार ना वड़ चिंदान कर एक अस्ती सील सभाव चारित्र सभाव वित्राग सभाव आतमा मा तू एवी रमनता कर जे के कोई विकल्पज वो न था एनू नाम साथू साचू ब्रह्मचरिय केवामा आवेसे बेने बेना केटला जवाब छे खोटा ये गोत्वाने जातो चार लखिना बाकी ना बदा अविज्यस ओटोमेटिकें आईया सील सभूप चारित्र सभूप एवा पोताना चैतन्य भगवान चेना ब्रह्म अन्यक्चरिया ब्रह्म एटले सो कहाए ब्रह्मा ब्रह्म एट शबद ब्रह्म आवेशे नुप पर ब्रह्म विस्त व्यापक फेलाव इटले व्यापक ब्रह्मन ओरसो व्यापक तो आत्मा के वो चे क्यों व्यापक चे आत्मा सर्वगत चे के असरवगत चे अने कान माद के नाजन पाड़ कोई एक बुछ सरस आवे चे गुर्देशिनु जो प्रवचने सामभडवाज जेऊ चे करेकर प्रवचन सारनी 107 नम्बरनी गाता चे एमा सत द्रव्य, सत गुण, सत परियाई, सत नो विस्तार तारू फेलावापणू केटलो चे, दर एक कोई पन पदार्तनो एननो फेलावापणू केटलो चे, के द्रव्य रूपे सत एटले होवापणू चे गुण रूपे एनों होवा पणुछे अन्य परियाई रूपे पणे नों होवा पणुछे अन्य बीजी भासामा के वो होई तो द्रवक शेत्र काडबा ओला तरणती वाद करी ओली शेत्र एको मेरी ने एनी वाद करी गुर्देश ये आ सब्दों उपरती सुन लिदू छे एक एक गुण मा उतायरू छे तने गुणान जो होवे छे गुणान तो गुणान क्या होवा पणे रेलू छे कि गुणान द्रव्य छे गुणान गुण छे औने गुणान परियाई गुणान नो अटलो विस्तार आ सिवाय तने क्यां बाय विशयो माती गुणान मळवानो नती बीजे गोतवा जेश ने आनन्द जोवे छे तो आनन्द माई द्रव्य छे आनन्द मारो गुणान चे अ आनन्द नो विस्तार चे, कोई पन पांच इंद्री ना विसयों मा क्या आनन्द नो फेलाओ न थी कल्पना थी तो गम्मेते मानी सक्क्याईशे कल्पना थी एक काचना टुकडाने हिरा मानी लए पन मानवा थी काई आपड़ू मानवा थी कोई वस्तु सरु बडली जतु न थी तो एक बहुत सुंदर एक गाता उपर थी गुर्देशी एवु भेदनान गुटाईवा पनेम थाई के आवा एक सब्दों मा थी केव एक न् आपड़ू मा थी आख़ू कया लेगा गुर्देशी , प्रयोजन मा सत्त्त द्रव्गुन परिया नौ विस्तार के लिन अस्तित्वसीद करूथा आचार्देवे नहीं मा थी गुर्देसी क्या पहसं पड़ आपड़ना लेगा प्रियोजन तने सुख जोवे चे तो सुख माटे क्या गोत ने सुख नो विस्तार केटला माँ चे के द्रव्य पोता नो चैतन भगवान आत्मा सुख सरूप चे येनो सुख नाम नो गोण चे येनो स्विकार करिश्त परियाय में प्रसर वो तहीं ये ब्रह्म हुँ फेलायलोचु केटला मा फेलायलोचु मारा स्वरूप अस्तित्व मारा स्वरूप अस्तित्वति बाह्य कोई पन पदार्थ माँ ए सबंधीनों विकल्प करो ए पन अब्रह्म पनौँशे ओला विशेई नी तो बोछ थूर नी वाद दूर नी वाद अने मा को एक पटिकलर इंदरी विशेई ने कोई पड़ इंदरी विशेई मा ए तने रूची कर लागे छे इस कर लागे छे ए बदो अब्रह्म पहा हो चे अति इंदरी आतमा मा तारी पणती रूचे एका कारता ए साचु ए ब्रह्म चरिय छे अने ए ब्रह्म चरिय ना या कैचे के केटला छे आम मुख्य अधाराजार बेच चे भेद प्रभेद करवा जयेतो चोरासी लाग छे आ बदा विश्तार्ती वचनती सूँ छे आ सिलोनी अने उत्तर गोणोनी तुसु करजे भावना अने ए पण एक बहुँच सारी रिते सिखवा जये उचे भावना अने पैणमन सुँआ से फरक के एकज़ वाद के सुँचे पैणमनो पुर्शार ताराती सक्यन न होई तो भावना जरूर करजे बधानी सक्ती समान रुपे ए रुपे होती न थि मुणी दसानी भावना जागी योग नोतो तो यक आभिय लखी ने भावना ने घूटी एव न थिके बहात्याना मुणी दसा लेवाती न थि भावना सुपाम करवी करोड रुप्या कमावानी सक्ति नोई पन करोड नी अब जो पति नी भावना करेश कर नत करता न्यासू करिये छे जीवनमा भावना आने भावनानी गुटनमा पढ़मनो अवसर आउसे सक्ति नो होई बधानी नो होई पन भावना जरूर ताहिया का आचारदे कर तु भावना कर तेमनी भावना चिंतन अभ्यास निरंतर राख कुन के छाओ, कुन कुन आचार देखे छेए, तेनी भावना, और भावना न ज बिदोसो करिये, चिंत, बार भावना कहीं है छेए अनो प्रेक्षा, और चिंत वन, एनो पची अभ्यास, और पची सब्द सुचे, समय मढ़े तिहारे, बदु समय आधिन होई छे, काड़ा दि सवकाड़ने थाए, बरबजी चे एगी चेए, सवकाड़ने चेए, काड़ने में, काड़ने रहाkovण, न देखे एंप पुर्षार दिया ह sé, कारिय। यो न बद। यो जारे काड़रा कोलाँ सिरत ये, कार ही थासे, से ना सुकाक्ण, ना सुकां, तो पुर्षार ये चेए क काडनी काई किम्मत अजना थी एक लेक लेक्ष चेल मां पांच मां मुख्य कौन शे वेरी गुड़त पशी काडनी राजवेते मां खोटु सुँँछे सहज साध्य के पुर्षार साध्य से तो पैसी काडनी रातो जो इपड़ से ने पुर्षार्त एटले कर्टुत्व बुद्धी नहीं ये बुद ध्यान डाखवाजेवे पुर्षार्त अन्य उपड़ेश मां पुर्षार्त नी मुकेता है पुर्षार्त कर एवोज सब्द प्रयोग आऊ से पने पुर्षार्त एटले कर्ता बुद्धी आई जासे एवो भई राखवानी जरूर नती तेम तो गम्मे माले सो तो काल लब्दी मान सो तो प्रमादावी जासे एवो नाती एक केनार उब्देश दाताना भाव सुधी पुर्शार चे त्यांक तेनी काल लब्दी पाकेली जोई चे अन्य काल लब्दी ने स्विकारनार महा पुर्शार थी होई चे एक भीजा साते के वाचे नो एक सुमेड चे एक भीजा नो के जहां जहां काल नो स्विकार करे एनी द्रश्टी कोई करता भाव पने पर तरफ नहीं होई और करता गनायक तरफ द्रश्टी एनी चली जासे तो यहां भाव ना कर एम सब्दावे तो भाव ना कर एनू चिंतन अभ्यास निरंतर राक अन्य जेम एमनी प्राप्ती थाए ते आन्य आमज करवाती तने एक क्रमसव प्राप्ती थाए वगर रेशने ये विज़ते आज भाव पावड चे ने गुर्देश येमा घणिव लेता आते के आमा बोज प्रेणा आपी ने आचार देवे भाव पावड नी गाथाव मा लिदी चे एमा आरीत ये पनिक वाद चे बिजु ये पनिक वाद आवे चे येमा अठाणू नंबर नी गाथा आछे अपने पूजया मा जे पांच-पांच प्रकार ना दस काम बाढ़ न था आए वा एनी आमा व्याक्या आछे अठाणू गाथा आज भाव पावड मा पेज नंबर बस्सों नव आविग येमा जो अब्रह्म दस अविध ताली तु आयो गाथा आचे ने गाथा आचे ने गुजराती मा एनू पध्यानुवा अब्रह्म दस अविध ताली तु प्रग ताव नव विध ब्रह्मने अपने नव प्रकार पना आए वा तानू पांच-पांच-पांच तोटल योगनी सता रे मितुन संग ना सक्त ते कैरु ब्र अभावाणवे एनू जो चे अर्थ हे जिव तु पेला 10 प्रकार नू जे अब ब्रह्म म चे तेने छोडीने नौ प्रकार नू ब्रह्म चरिय के तेने प्रगटकर एनू विष्थार पची ब्हावार्थ मान लेखो चे जेय misleading आनू जे आखो ब्हावार्थ मान लेखो चे जही चंजी नो, जह समय सार मा जह भावार्थ लेखो चे, एम नोच चे, भावो मा प्रत्यक्षर, आ उपदेश एटला माटे आपपा मा आवे चे, के तुझ काम मेथुन संगनाने जम काम सेवन अभिलासा चे, तेमा आशक्त थाइने, विशुद भावो थी, आ भयानक संसार रुपी समुद्र मा ब्रह्मान करतो रयो चे, अनाधी कार्तियावा भावो करिने, तुझ आ भयानक संसारुपी समुद्र मा तुझ ए ब्रह्मान करियो चे, अने एनो पचियमा विस्ता रयो चे, तो आज एक खरे-खर्त ये रिते ब्रह्मचर्यनी वाद करिया, ने गुर् पुजगुर्देशी जार बिराजमान होई तयां कोई एक प्रकार ने अपेनो तो जही सकेज नहीं अन्य जाय तो पन समुमाने कोई भायो नी तो उपस्तिती ओएचे इमनु चोविस वरसे जारे दिखसालेवानी हाती त्यारे लोकों ने आश्चेर थातु क्या चोविस वर जहने जोया से नेव वर्ष ने त्यारे पन जो एनु मुख मुद्रा नु अटलू तेज होई तो चोविस वरसे तो के वू हसे क्या ब्रहमचर्य के यम पाड़ी पाड़ से हम आया अन्य ए ब्रहमचर्यनी यमने एटली धड़ता क्या सरुवात्मा एमना गुरु केता क्या जहां ब्रहमचर्य के वर्ष ने तु आकाई पाड़ सिखड़ाओ त्यारे नम्र भावे पन दड़ता थी माराज ब्रहमचर्य काम पड़े वू मने काम ने सोगता एक पोतानी दड़ता हैमा कोई ना प्रतियना तिरस्कार्द वेसनी भाव न थी पोताना भावनी अंदर मा एक दड़ता जीवनमा एह थी तो ए जीवनमा ए प्रकारे आपड़े आपड़ा जीवनमा ए प्रकारे पन जेटली मरियादा सक्ति जे छे ने स्रीमत जीये तो एना माटे आखु पद रह चुछे ने ब्रहमचर्य सुभासित माटे नु निर्यक्रिने नव योवना लेश न जीवनमा एक पत्पने रहे चुछे पात्र विना वस्तु नरहे पात्रे आत्मिक नान पात्र थवा सेवो सदा ब्रह्मचारियमा और पुजानामा तेम आईग। जीवी जरिते समझीले हूँ आ शरीर पन एना जेवुचे जम भायमा जेम अजीव रुपे ज़ड रुपे जेव देखाई से तो आ पन आ शरीर नीनन आ एमा सुफ रक से सर्वे मायना पूद गल एवी एक ब्रह्मचारियनी अंदर मा एक भावना भावा जेवीचे ने तो व प्रदाज प्रकार ना इंदरियो इस तरफ नहीं ए वरत्ती ए मर्यादा वगर चलित थीने जाई छे हूं मने मारा ब्रह्म सभाव मूं मारा सभाव मा व्यापेलो एवो चैतने भगवान आत्मा मा चरिया रमनता स्थीरता लिंता एवो करू के बीजा प्रकार नो कोई विक जड़ा ना के वा मा होएचे ए साथे साथे रत्न त्रई आराध्नान उपर वचाले चे मा जे बीजो दिवस्ये एमा सम्यग नान ना पन आठ भेज चे अन्य इपूजा मा सम्यग नान ने बे उपमा आपे थी कई उपमा आपे थी जनसम्यगनान ने जरुवा आतमा चंद्रमान नी पनोपमा आपी औने शूरियनी पनोपमा गनेय प्रकास अन भान सब्द स्मया तो गनेयों ने जानवा माटे के बुचे ये सुर्य समाज और मोह तापने नास करवा माटे चंद्र समाज आत्मिक सितल ताने और ए सम्यगनान आठंग माँ पेलू क्या है पन जिन्वानी अत्वा मंत्रों नू पन खास करी ने उचारन जारे था तो होई क्या रे सुद्ध उचारन ती खास तो पूजाना जे मंत्रों बोलवाना होई से ए न समझू क्या है या कोई पासे बोलावे ये बोलता बोलता सिक्से सिक्से ए घरे प्रेत्न करानो जिनेंद देवनी पूजा आदी मातो जेनू सुद्ध उचारन होई उपियोग पूरोग जे करी सकता है एज करू जो जो ये तो ए एक सुद्ध उचारन साथे एनोसु जानता जो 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 भाव जानवा जो गुर्देशी पोता ना जिवन माती एक वाद करता भणता त्यार एक पद आउतो तो समझाए वो समझे नहीं करे काई नू काई फानस सडगावो कहू ना एकू भड़का माई अर्तो खबर पड़ी जाए हो जेने कोई किदू फानस सडगावानो किदू तो न्या मोटो अगनियतो एन यंदर ना किदू काण के जेवू किदू एवू कहीरू इचे ने फानस सडगाव किदू तो सडगावा किदू तो सडगाव कियाँ आपड़े- आपड़ा जिवनमा पन सास्त्र अभ्यास करें अत्वा गुरु वानी जिन्वानी वांचे त्या आउत्व नती करता है तो ए एना भाव सुधी केवाना अभिप्राई सुधी पोँचवू जो यह ने साथे साथे ए सुध उचारन अने भाव बह शाते पचे जिन्वानी पठन नो सुकाल कि ज्यारे आपने कोई विकल्पों बीजा होई, बीजे प्रमाद होई आते, तो यह प्रकारे पहला विकल्पों ने सान करीने, बाकी प्रवचन सामबरता और उपयोग या भठकतो रेतो होई, तो यह यथार पने जिन्वानी पठननों के काड न थी, तो यह तला हमाटे जिन वानी पठन नो खास्तो संधिकार जे ने काया ने भोजन आधी कहिरा पशी प्रमाद होई सांज यह वो संधिकार जे वो होई तो यह पोते वीवेक पूर्वके करूँ जो यह बाकी ना चारनी वात तो आपने करी चे गुरुनू नाम क्या रे चुपावू नही अरे जेने मन आखा भाव समुद्रती उगरवानो मार्ग देखाएडो एने माते तो सु सब्दा आपने बापरिये चे स्तुतिमा सु प्रभू चरणक ने दरू आत्मा थी सोहीन आपे मने आत्मा बतायो हो हवे आत्मा समान मारी पाश सु वस्तु चे के सामने अरपण हू करू जेम कोही आपने घणिवार रिलेशन प्रमाण एक भी जाने गिप्ट नी आपले करता हो है तो कोई जे वस्तु आप इनी पाशी तो नद्द है तो आपे गुरु ये तो मने कोण बतायो हो चे आखो जाने मारो आखो आत्मा आपे आए पोछे तो एनी समान मने तो बीजी कोई वस्त जगत मा जढती नती तो हूँ सु करूँ छो आप तो हूँ दासत्व सिकारूँ छो इपन के वी रिते दास दास हूँ दास थर्ड स्टेज मा लिदुछे हे जिनेंदर देव आपना दास मा जे गंधरो आदी हो चे शुरुत के वड़ी आचारियो मुनिवारो हो चे अरे ग दास दास हूँ दास दीन दास आप प्रभूनो दीन आवी भावना तो पोता ना उक्वारी प्रत्य निरंतर हो वी जो ये एम न समझू के अमने थोड़ू घणू तो आवर तु तु गुर्देवे एमा थोड़ू क्सू के रू उमेरू चे ना आत्मा सब्द बुलता सिख क्या होई तो पन गुर्देशीना प्रता पे अवाज सब्दो तिर्थंकर अनन तिर्थंकरों थी पन मारा माटे अधिक छे आई भावना कोने जागे समझा वन उपकार सो जेने प्राप्ति ए पुरुष्णा निमिते थयो एने जावी अंदर माती सहज पने भावना भक्ती जागे छे आकोई सब्दो गोठ्वी ने बोलाता न थिवाता अंतर मा जेने उपकार आत्माना परियाए परियाए प्रदेशे प्रदेशे जेने वनाई गयो छे एने आवो सहज भक्तिन भाव उछळा वगर रेतो नतीता आपने पन आपना जीवन मा जिन्वानी माता एना प्रत्य जिन्वानी माताना रहस्य खोईली ने मर्म समझायवा एना प्रत्य पन आवी पूर्ण अर पनता होवी जो याने ए सिवाई समयगनाना त्रणमा तप पूर्वक विनैपूर्वक अने बहुमान ए जीन्वानी नो आपनने होवो याने ए माते गुर्देशी तो बोज बोज ध्यान अटले कदा जी खबर तो हसे गुर्देशी ना प्रवचन मा कोई सांबलवा बेटू होई अने गर्मी लाकती होई तो सु करें जे हाथ मा होई ये नजूपयो करवानो होई ने गुर्देशी बोज टकोर करता है हम ने खाली पोटे कोई टेको देने होई तो पन नही और गुर्देशी खास जे लाकडी राकता है से ना माते हाती है के परसेवाला हाथ होई जिन्वानी प्रतियनी महिमा दरोज सवार्ना गुर्देशी एजिन्वानी अभ्यास थोड़ करवा माटे बहुमानी एनु माटे नानी पुस्तक वात्त थाइगे छे प्रणम महात्म करीने यह तु दरोज नानी पुस्तिक आवई पन लैने सु करे माथा उपर चड़ाई जयम आपड़ क छता ए लैने बहुमान करीने गुर्देशी स्वाध्याई पोता नो एकरवा माटे नो पुरारम एक करता था तो आरिते आजे समेगनानी आरादना अने उत्तम ब्रह्मचर्यानी आरादना नो एक डिवस चाले छे